तो गाइस न्यूज़ तो आप लोगों ने सुन ली होगी। CBSE के डायरेक्टर जोसेफ इमैनुअल ने कल रात को एक बहुत ही बड़ा अपडेट हम लोगों को दिया है कि CBSE के 11th एंड 12th क्लास के पेपर पैटर्न में होने वाला है एक मेजर चेंज। वेल, अभी हम लोगों के पास में न्यूज़ आई थी कि सिलेबस में कुछ कुछ चेंजेस हुआ है, लेकिन जब हम लोगों ने चेक किया तो एस एज सच कोई सिलेबस में बड़ा चेंज नहीं आया था। जो अभी तक हम लोग सिलेबस फॉलो कर रहे हैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में वही फॉलो होगा। डिलीटेड जो चैप्टर्स है वो अब पूरी तरीके से हट गए हैं और जो आपने पिछले साल सिलेबस देखा था वही सिलेबस आपको इस साल भी देखने मिलेगा। लेकिन पेपर पैटर्न में एक बहुत बड़ा चेंज आ गया है। तो देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ कि एक्चुअली पूरा सिनेरियो क्या हुआ है। छोटा सा वीडियो बनाऊंगा, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, फटाफट आपको समझाता हूँ, ध्यान से सुनना। केमिस्ट्री में अभी सत्तर नंबर का पेपर आया था क्लास ट्वेल्थ में, जिसके अंदर एमसीक्यू और असर्शन एंड रीजन टाइप के क्वेश्चन, जिसे कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन बोलते हैं, वो 16 मार्क्स के आए थे। और केस बेस्ड स्टडी वाले जो क्वेश्चन थे वो चार चार मार्क के दो क्वेश्चन आए थे। तो केस बेस्ड क्वेश्चन हो गए एट मार्क्स के और assertion reason, multiple choice question ये हो गए 16 मार्क्स के, यानी 24 मार्क्स लगभग लगभग आपके ये हो गए। तो पहले क्या होता था कि CBSE में लगभग 40% के आसपास इस तरीके के क्वेश्चंस आते थे। यानी अभी आप देखो 24 मार्क्स से लेकर 28 मार्क्स के बीच में आपको इस तरीके के क्वेश्चन मिलते थे। लेकिन इस साल से अब आप लोगों का 50-50% हो गया है, यानी कि कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन जिसमें आपका केस बेस्ड आ गया, एमसीक्यूज आ गए, असर्शन रीजन आ गए, ये 50% आएंगे। यानी कि 70 नंबर का अगर आपका केमिस्ट्री का पेपर हो रहा है तो आपको 35 मार्क के जो क्वेश्चंस हैं वो एमसीक्यू, असर्शन रीजन और केस बेस्ड दिखाई देंगे। और बाकी का जो 50% यानी 35 मार्क्स वो long answer, short answer, very short answer इस तरीके के पैटर्न पर आएंगे। तो यहां पर इमैनुअल सर का ये कहना है कि एक्चुअली जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में लॉन्च करी गई थी, जिसके अंदर गवर्नमेंट का ये कहना था कि हमें स्टूडेंट्स को अब एक नए कल्चर के लिए डेवलप करना है जिसमें रट्टाफिकेशन यानी रटना कम हो, समझना ज्यादा हो, साइंटिफिक एक्सप्लोरेशन ज्यादा हो। और ये तभी हो पाएगा जब हम लोग लॉन्ग आंसर्स, शॉर्ट आंसर्स का नंबर कम करें, यानी ऐसे क्वेश्चन जिसमें रटा जा सके वो कम करें और जिसमें लॉजिकल एप्लीकेशन हो, कंसेप्चुअल एप्लीकेशन हो, अंडरस्टैंडिंग ऑफ द नॉलेज हो, वो बढ़ाएं। और वो तभी हो सकेगा जब आप एमसीक्यू, असर्शन रीजन या किसी केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन को इसके अंदर डालोगे। तो अब से आपके पेपर पैटर्न में हो चुका है एक मेजर चेंज, 50-50% का रेशो हो चुका है। तो अब आप ये मान के चलो कि केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो या आपका कोई भी, कोई भी सब्जेक्ट हो, 50% आपको इस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि assertion reason, multiple choice question या, um, केस बेस्ड टाइप के हो। तो अब आप लोगों को कैसे पढ़ना है, कुछ भी नहीं करना है, आप जैसे पढ़ते आ रहे हो वैसे ही पढ़ो। बस अब आप लोगों को एक चीज ध्यान में रखनी है ncert को line by line go through करना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। आप अब ये नहीं कर सकते कि सर पिछले पांच साल के पीवाईक्यूज में रट के चला जाऊं तो क्या पास हो जाऊंगा, नहीं। अब हम लोगों को सब्जेक्ट की इंडीड एक जिसको बोलना चाहिए ना इन डेप्थ नॉलेज लेना पड़ेगा, तभी अब आप लोगों का स्कोर बेटर हो सकेगा। तो घबराने की कोई बात नहीं है, केमिस्ट्री के लिए तो मैं बैठा हूं। तो आप लोगों को कुछ इस तरीके से पढ़ाया जाएगा इस साल कि बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो वो स्टूडेंट जो क्लास ट्वेल्थ में आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, बच्चों Gravity Circle केमिस्ट्री के लिए आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नया यूट्यूब चैनल केमिस्ट्री सर्कल का मैंने लिंक दिया हुआ है, उस पर नीट, जेई और क्लास इलेवेंथ के लेक्चर्स आएंगे। मतलब वो स्टूडेंट जो नीट और जेई के लिए 2026 में प्रिपेयर कर रहे हैं, उनका क्लास इलेवेंथ का सिलेबस आना वहां पर चालू होगा फुल डिटेल में। तो अगर आप क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट हैं तो आप अपना इलेवेंथ का केमिस्ट्री जो है वो केमिस्ट्री सर्कल से पूरा करेंगे। और अगर आप क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स के स्टूडेंट हैं, सीयूईटी के स्टूडेंट हैं, नीट या जेई के स्टूडेंट हैं, आपका क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस Gravity Circle पे कंप्लीट होगा। तो गाइस अब ये इन्फॉर्मेशन अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कर दो। आप लोगों को एक नए तरीके से स्टार्ट करना पड़ेगा, एक नए पैटर्न पे स्टार्ट करना पड़ेगा, लेकिन सिलेबस सेम है तो चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है।